इस वीडियो में पार्ट वन की बात करेंगे। पार्ट वन में दो चैप्टर्स हैं, दोनों चैप्टर्स इसी वीडियो में डिस्कस हो जाएँगे। और ये वही पुराने वाली बातें हैं सारी। अगर आपने इंटेलिजेंट इन्वेस्टर और वन अपॉन वॉल स्ट्रीट की वीडियोस देखी हैं तो आपको ये पता ही होंगी सारी बातें। Graham and Dodd value investing का मतलब यही है कि अगर प्राइस काफ़ी कम है अंडरलाइंग वैल्यू से स्टॉक की तो ख़रीद लो, नहीं तो मत खरीदो। तो इसमें आपको तीन काम करने पड़ेंगे। पहले तो आपको स्टॉक्स ढूंढनी पड़ेंगे जिनकी आप वैल्यूएशन करना चाहते हो, फिर उसके बाद आपको वैल्यूएशन करनी पड़ेगी, यानी कि इंट्रिंसिक वैल्यू निकालनी पड़ेगी स्टॉक की। फिर तीसरे स्टेप में आपको देखना पड़ेगा कि कितनी डाइवर्सिफिकेशन करनी है, मतलब कितनी सारी स्टॉक्स आप रखना चाहते हो अपने पोर्टफोलियो में। अगर इन्वेस्टर्स को ब्रॉडली क्लासीफाई करें तो तीन तरह के होते हैं। पहले होते हैं टेक्नीशियन, दूसरे होते हैं मैक्रो फंडामेंटलिस्ट, तीसरे होते हैं माइक्रो फंडामेंटलिस्ट। तो जो टेक्नीशियन होते हैं वो टेक्निकल एनालिसिस करते हैं और technical analysis zero sum game है, एक बंदा जीतेगा तो दूसरा हारेगा। और जो मैक्रो फंडामेंटलिस्ट होते हैं वो ये देखते हैं कि GDP growth rate, inflation, interest rate ये फ्यूचर में ऊपर जाने वाले हैं या नीचे जाने वाले हैं, इनका क्या होने वाला है। इन पैरामीटर्स को ये लोग प्रिडिक्ट करने की कोशिश करते हैं और फिर ये ये प्रिडिक्ट करते हैं कि उन सब चीज़ों का किस इंडस्ट्री पे कितना फ़र्क पड़ेगा। फिर ये इंडस्ट्री आइडेंटिफाई कर लेंगे जिस पे अच्छा फ़र्क पड़ेगा और जिस पे बुरा फ़र्क पड़ेगा। तो फिर जिस पे अच्छा फ़र्क पड़ेगा उसमें कंपनीज ढूंढते हैं फिर और उनको ख़रीद लेते हैं, और जो बेकार वाली इंडस्ट्री है उसमें कंपनीज ढूंढते हैं और उनको शॉर्ट कर देते हैं। तो ये इस तरह से काम करते हैं। और जो माइक्रो फंडामेंटलिस्ट होते हैं वो हर एक कंपनी को अलग अलग देखते हैं इंडिविजुअली। तो माइक्रो फंडामेंटलिस्ट भी दो तरह के होते हैं। जो पहले टाइप के होते हैं ना, वो कंपनी की अर्निंग्स, इंडस्ट्री की कंडीशंस, नए प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस हो रहे हैं, मैनेजमेंट कैसी है, एक्विजिशंस, ये सब चीज़ें देखते हैं और इन चीज़ों का क्या फ़र्क पड़ा था कंपनी की परफॉर्मेंस पे पास्ट में। तो फिर ये लोग इन वेरिएबल्स को प्रिडिक्ट करने की कोशिश करते हैं कि अर्निंग्स पे फ्यूचर में क्या फ़र्क पड़ेगा, इंडस्ट्री कंडीशन कैसी हो जाएंगी, नई प्रोडक्ट इंट्रोडक्शन होंगी या नहीं होंगी, एक्विजिशन होंगी नहीं होंगी, फाइनेंशियल लेवरेज प्रिडिक्ट करने की कोशिश करते हैं कंपनीज का और फिर उस हिसाब से कंपनी खरीदते हैं या शॉर्ट करते हैं। तो ये लोग भी प्रिडिक्शन पे ही काम करते हैं। इन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता अगर स्टॉक प्राइस अर्निंग्स का दस गुना हो, बीस गुना हो, पचास गुना हो, एक ही बात है इनके लिए। ये बस ये प्रिडिक्ट करेंगे कि कंपनी के फंडामेंटल्स फ्यूचर में कैसे होंगे और फिर उस हिसाब से खरीद लेंगे। जिसके अच्छे होंगे उसे खरीद लेंगे, जिसके बेकार होंगे उसे शॉर्ट कर देंगे। और जो दूसरा सेट होता है माइक्रो फंडामेंटलिस्ट का, वो होते हैं वैल्यू इन्वेस्टर्स, जो कि एक माइनॉरिटी है। तो ये लोग कुछ प्रिडिक्ट करने की कोशिश नहीं करते, ये बस कोशिश करते हैं अंडरलाइंग वैल्यू निकालने की कंपनी की। वो भी कोई एक्यूरेटली नहीं निकालते, थोड़ा अंदाज़ा लगा लेते हैं कि ऐसा कुछ होगी। और फिर मार्जिन ऑफ सेफ्टी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप अंडरलाइंग वैल्यू एक्यूरेटली नहीं पता कर सकते। तो इसलिए ही जब स्टॉक प्राइस बहुत ही कम होता है अंडरलाइंग वैल्यू से, तभी ये लोग खरीदते हैं। कम से कम स्टॉक प्राइस अंडरलाइंग वैल्यू के वन थर्ड नीचे तो होना चाहिए, वैसे तो हाफ बोलते हैं, ये सही रहता है। और ये लोग मार्जिन ऑफ सेफ्टी को रिस्क बोलते हैं, ना कि वॉलेटिलिटी स्टॉक प्राइस की कितनी है। अकेडमिशियन है जो, वो स्टॉक प्राइस की वॉलेटिलिटी देख के उसकी रिस्कीनेस निकालते हैं। तो अकेडमिशियंस के हिसाब से अगर स्टॉक प्राइस गिर गया तो स्टॉक की वॉलेटिलिटी बढ़ गई है और वो ज़्यादा रिस्की हो गया। लेकिन वैल्यू इन्वेस्टर्स बोलते हैं जब स्टॉक प्राइस गिर गया तो मार्जिन ऑफ सेफ्टी भी तो बढ़ गया, तो स्टॉक कम रिस्की हो गया। तो इसमें सबसे ज़रूरी चीज़ जो आपको चाहिए वो है सब्र। अगर आप में सब्र नहीं है इंतज़ार करने का कि जब तक प्राइस इतना नहीं गिर जाता अंडरलाइंग वैल्यू से कि वो सेफ इन्वेस्टमेंट हो और बहुत ही बढ़िया रिटर्न मिले, तब तक आप ना खरीदें। और फिर स्टॉक खरीदने के बाद भी सब्र की ज़रूरत है, क्योंकि मार्केट को रियलाइज़ करने में कि उस चीज़ की वैल्यू ज़्यादा है, टाइम लगेगा। इस चैप्टर में इतना ही। Chapter two, searching for value. तो इस चैप्टर में आपको पता चलेगा कि कहाँ कहाँ आपको अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं। तो ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगा मैं, फटाफट ख़त्म कर देता हूँ इसे, क्योंकि आप ये पहले भी पढ़ चुके हैं दोनों बुक्स में, इंटेलिजेंट इन्वेस्टर में भी और वन अपॉन वॉल स्ट्रीट में भी। तो पहला है स्मॉल कंपनीज। तो जो छोटी कंपनीज होती हैं वो डबल जल्दी हो जाती हैं, बड़ी कंपनीज को डबल होने में तो बहुत टाइम लग जाएगा ना। दूसरा है स्पिन ऑफ्स। स्पिन ऑफ जब होती है ना तो जो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर होते हैं उनके जो मैंडेट्स होते हैं वायलेट हो जाते हैं, तो वो बेच देते हैं उन स्टॉक्स को, डंप करते हैं एक्चुअली। तो उनके स्टॉक्स डंप करने से आपके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ पैदा हो सकती हैं। तीसरा है बोरिंग स्टॉक्स। बोरिंग स्टॉक्स मतलब मार्केट का कोई इंटरेस्ट नहीं है इन स्टॉक्स में, वहाँ पे आपको अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं क्योंकि ज़्यादा लोग फॉलो नहीं कर रहे होते इनको, तो फिर ये मिसप्राइसिंग ज़्यादा होती है यहाँ पे। चौथा है जो कंपनीज बैंकरप्सी की कगार पे हैं या फिर फिनेंशियल डिस्ट्रेस में अभी, क्योंकि ज़्यादातर इन्वेस्टर इनसे दूर भागने की कोशिश करते हैं। पांचवें पे है कंपनीज ऐसी इंडस्ट्रीज़ में जो कि ओवर कैपेसिटी से सफ़र कर रही हो। और छठे में है ऐसी कंपनीज जिनको लॉ सूट्स का खतरा हो, जैसे कि सिगरेट कंपनीज होती हैं। और सातवें पे है ऐसी स्टॉक्स जो कि इंस्टीट्यूशनल कंस्ट्रेंट्स की वजह से जो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर होते हैं वो खरीद नहीं सकते उन्हें, या उनकी वजह से उन्हें वो बेचनी पड़ जाती हैं। और नंबर आठवें पे है ऐसी कंपनीज जिनको लॉसेज हो रहे हैं सिर्फ एक डिवीजन की वजह से, तो आज नहीं तो कल वो कंपनी उस डिवीजन को बेच ही देगी। तो इन एरियाज़ में आपको अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं। ये ज़रूरी इसलिए है क्योंकि आप सारी स्टॉक्स की तो वैल्यूएशन करने नहीं बैठ जाओगे ना, सबसे पहले शॉर्ट लिस्टिंग क्राइटेरिया भी तो होना चाहिए ना कुछ। बाकी आप ये भी कर सकते हैं कि वो स्टॉक्स शॉर्ट लिस्ट कर सकते हैं जिनकी रिटर्न ऑन इक्विटी ज़्यादा हो, जो अर्निंग्स पर शेयर की ग्रोथ है पिछले पाँच साल से काफ़ी अच्छी रही हो, सेल्स की ग्रोथ काफ़ी अच्छी रही हो, प्रॉफिट मार्जिन काफ़ी हाई है। तो ये फैक्टर्स भी अच्छे फैक्टर्स हैं कंसिडर करने के लिए शॉर्ट लिस्टिंग के लिए। अब आपने स्टॉक्स शॉर्ट लिस्ट कर ली, अब फिर उनकी वैल्यूएशन करनी है आपको, वो कैसे करनी है ये अगले पार्ट में सिखाया जाएगा। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।